दोस्तों, सरकारी स्कूलों में परमानेंट बेसिस पर रिक्रूटमेंट के लिए एक बहुत अच्छी वैकेंसी आई है, जिसमें PGT, TGT और PRT तीनों ही पोस्ट्स के लिए बहुत ही अच्छी संख्या में वैकेंसी है। PGT के लिए सत्तावन हजार से ज्यादा, TGT के लिए लगभग पैंतीस हजार और PRT के लिए लगभग अस्सी हजार पोस्ट हैं। और लगभग सभी विषयों में बहुत अच्छी संख्या में पोस्ट हैं और पूरे देश से कोई भी कैंडिडेट जो PRT, TGT या PGT के लिए एलिजिबिलिटी रखता है वह इन पोस्टों के लिए अप्लाई कर सकता है। तो जल्दी से देखते हैं इन वैकेंसीज को। सबसे पहले देखिए, ये आप देख सकते हैं कि फर्स्ट टू फिफ्थ यानी कि PRT के लिए जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी की सीटें हैं 15,947 सीट्स। इसी तरह से अनरिजर्व्ड विमेन के लिए 16,046 और अलग-अलग कैटेगरीज में आप देखें तो कुल पद लगभग 80,000 PRT की पोस्ट है, 79,943 सीट्स। ये नॉन गजेटेड पोस्ट है। इसी तरह से 9 टू 11 की अगर हम बात करें, 9 से 10 यानी कि TGT पोस्ट की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हिंदी, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, उर्दू, अरबी, फारसी, बांग्ला, इन सभी विषयों में वैकेंसीज हैं। और अलग-अलग श्रेणी में अगर हम देखते चले जाएं कि कहाँ कितनी वैकेंसीज हैं तो आप यहाँ देखिए टोटल लगभग 33,000 और प्रिसाइजली 32,916 सीट्स हैं। अब देखिए इसी तरह से PGT के पोस्ट की अगर हम बात करें तो ये देखिए लगभग हर विषय में PGT की पोस्ट हैं। Botany, zoology, chemistry, maths, physics, economics, geography, history, home science, music, दर्शन शास्त्र यानी कि फिलोसफी जिसको कहते हैं, पॉलिटिकल साइंस, साइकोलॉजी, समाजशास्त्र, accountancy, sociology, accountancy, business studies, entrepreneurship, और इसके अलावा डिफरेंट लैंग्वेजेस में जैसे अरबी, बांग्ला, भोजपुरी, कंप्यूटर साइंस, अंग्रेजी, हिंदी, मगही और लोकल जितनी भी लैंग्वेजेस हो सकते हैं, इन सबको अगर हम कुल मिला देते हैं तो हम देखते हैं कि कुल 57,602 पोस्ट हैं यहाँ पे। तो बड़ी अच्छी वैकेंसी है और सभी सब्जेक्ट्स के अंदर हैं और ये परमानेंट वैकेंसीज हैं, ये आप जरूर ध्यान रखिएगा। इनकी एलिजिबिलिटी अगर देख लें तो देखिए वन टू फिफ्थ के लिए यानी कि PRT के पोस्ट के लिए मिनिमम 50% मार्क्स आपके पास होना चाहिए टेन प्लस टू में, जिसको हम इंटरमीडिएट भी कहते हैं, और साथ में आपने दो साल का जो डिप्लोमा जिसको डी एल एड या डी एड कहा जाता है वो आप किया होना चाहिए। इसके साथ ही यदि आपने फोर इयर्स डिग्री कोर्स किया है, जैसे बी एल एड का कोर्स होता है, चार साल का कोर्स होता है, तो बी ए और डी एल एड दोनों की कंबाइंड डिग्री होती है। अगर आपने ये किया है, दिल्ली यूनिवर्सिटी के सी आई से ये कोर्स करवाया जाता है स्पेशली, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एक खास बात जो बी, जो PRT के लिए कही गई है वो ये है कि अगर किसी ने बीएड किया है लेकिन उसमें उसके 50% मार्क्स हैं तो बीएड वाले भी PRT का फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल हैं। कहने का अर्थ यह है कि PRT के पोस्ट के लिए भी बहुत सारी क्वालिफिकेशंस दी गई हैं, इसमें आप जिसको भी फुलफिल करते हो आप उससे भर सकते हैं। इसी तरह से TGT के पोस्ट के लिए इन्होंने कहा है कि जिस भी सब्जेक्ट में आप TGT के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं उसमें कम से कम ग्रेजुएशन में आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। ग्रेजुएशन हो या आप स्नातकोत्तर यानी कि मास्टर्स हो तो चलेगा, और इसके साथ साथ आपको बीएड भी होना चाहिए, ये भी एक जरूरी क्वालिफिकेशन है। और ये कुछ कॉम्बिनेशंस दी गई हैं, आपको इसका पीडीएफ देखना हो तो आप हमारा Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर मिलेगा, और वहां से आप Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां आपको ये पीडीएफ मिलेगा, आराम से आप इसको देख सकते हैं, इसके एलिजिबिलिटी को समझ सकते हैं। हम यहाँ पर मुख्य मुख्य बातों को डिस्कस करना चाहते हैं ताकि आपको ये पता लग जाए कि किस विषय में आप एलिजिबल हैं और आप आराम से ये फॉर्म भर सकें। नाइन टेंथ में देखिए, जहां तक मैथ्स का सवाल है तो इसमें कहते हैं कि यदि आपने ग्रेजुएशन लेवल पे मैथ्स के साथ फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस या फिर केमिस्ट्री या स्टैटिस्टिक्स में से कोई भी दो सब्जेक्ट पढ़ा है तो आप एलिजिबल हैं। और साइंस के लिए, TGT साइंस के लिए अगर आपने जियोलॉजी पढ़ा है, बॉटनी पढ़ा है और केमिस्ट्री पढ़ा है, या फिर इंजीनियरिंग से आप यदि ग्रेजुएट हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और सोशल साइंस के अंदर ये कहा गया है कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस, इनमें से कोई दो विषय आपने जरूर पढ़ा हो और इन दो विषयों में से भी एक या तो इतिहास होना चाहिए या फिर भूगोल होना चाहिए। और PGT के लिए जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास को पढ़ाते हैं उनके लिए जो क्वालिफिकेशन दी गई है वो ये है कि आपके पास जो मास्टर्स की डिग्री होती है उसमें 50% मार्क्स होने चाहिए, साथ में आपको बीएड भी होना जरूरी है। तो ये बात हो गई इलेवन ट्वेल्थ की। यहाँ पर मैं एक कॉम्बिनेशन बताया गया है कि आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स और बायोलॉजी में क्या कॉम्बिनेशन आपके पास होना चाहिए, जो आपने पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे पढ़ा हो तो आपको एलिजिबिलिटी आपकी बन जाती है। जैसे मैथ्स में या तो मैथमेटिक्स या फिर अप्लाइड मैथमेटिक्स में आपने पढ़ा हो, दोनों में से किसी एक में किया है एमए या एमएससी, तब भी आप एलिजिबल होते हैं। फिजिक्स में PGT फिजिक्स के लिए फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, अप्लाइड फिजिक्स या न्यूक्लियर फिजिक्स में से कोई सा एक पढ़ा हो आपने, तो इस तरह से ये कॉम्बिनेशन बना हुआ है, इसको आप देख सकते हैं। और यदि आप PGT कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो देखिए आपके पास कई सारे उपाय हैं, आपने कोई भी इनमें से किया हुआ हो तो आप एलिजिबल हो जाते हैं। जैसे देखिए सबसे पहले तो ये बताया गया है कि भाई आपने D O E A C C से ए लेवल में मास्टर्स किया हो, या फिर जो ए आई सी टी ई से मान्यता प्राप्त कोई भी बी ई या बी टेक का कोर्स आपने कंप्यूटर साइंस या I T में किया हो, या फिर आपने किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने बी ई या बी टेक किया हो, या आपने अगर एम सी ए किया है तो वो भी चलेगा। तो इस तरह से कई सारे यहां पर मैं एलिजिबिलिटी दी गई है, क्वालिफिकेशन। तो आप देखिए कि आपने अगर इनमें से कोई भी एक किया है तो आप एलिजिबल बनते हैं। एक खास बात यहां पर मैं ये मैं आपको बता दूं कि ये जो सारे पोस्ट हैं, ये देखिए, ये जो सारे पोस्ट हैं ये बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से निकला हुआ है। आप इस एडवर्टीजमेंट की ऑथेंटिसिटी चेक कर सकते हैं। BPSC यानी कि बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का आप खोलिए वेबसाइट और फिर आप देखिए ये वाला डेट यहां पर मैं आप देख सकते हैं ये तीस पांच दो हजार तेईस important notice and advertisement for the post of school teacher for class one to five, nine to ten, eleven to twelve under education department government of Bihar. यहाँ पे अगर आप नोटिस पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए नोटिस आपके सामने खुल जाएगा, जिसमें ये कहा गया है कि पंद्रह छह दो हजार तेईस से फॉर्म भरे जा रहे हैं और बारह सात दो हजार तेईस तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। और इसके लिए www.bpsc.bah.nic.in को आप खोल सकते हैं, जो मैं आपको दिखा रहा था। और अगर आप एडवर्टीजमेंट जो मैं आपको दिखा रहा हूं वो चेक करना चाहते हैं तो यहां पर एडवर्टीजमेंट के ऊपर क्लिक करिए और ये देखिए ये सारा आपको खुल जाएगा आपका ये एडवर्टीजमेंट, जिसको आप आसानी से यहां से भी देख सकते हैं और फॉर्म भी भर सकते हैं। अब देख लेते हैं कि एज के बारे में ये लोग क्या बात करते हैं। तो ये देखिए मैं आपको दिखा दूं कि एज के बारे में एक खास बात यहां ये कही गई है कि सभी पद के लिए जो एज लिमिट होगी वो काउंट होगी एक आठ दो हजार तेईस को। और यहां पर मैं आपकी न्यूनतम एज यानी कि मिनिमम एज 18 इयर्स की होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अधिकतम आयु जो है वो मैक्सिमम एज मेल के लिए 37 और ओबीसी, ईबीसी इनके लिए, महिलाओं के लिए 40 साल तक की उम्र तक उम्र सीमा तय की गई है और एससी एसटी के लिए 42 इयर्स तक की तय एज लिमिट है। सेवानिवृत्ति यानी कि रिटायरमेंट 60 साल की उम्र में होगी। इसके साथ ही अलग-अलग आयु सीमा में छूट भी दी गई है, तो वो भी आप देख सकते हैं अपनी कैटेगरी के अनुसार। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको दिखा देना चाहता हूं कि फॉर्म भरना तो आसान है, आप फॉर्म भर देंगे, लेकिन जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है उसको अच्छी तरह समझ लें तो तैयारी में आसानी हो जाएगी। ये देखिए, एक तो ये कहते हैं कि एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पेपर होगा आपका, और इसके लिए सबसे एक जो पेपर होगा वो लैंग्वेज का होगा, जो कि 100 क्वेश्चंस होंगे, उसमें दो भाग होंगे, एक 1 टू 25 और दूसरे में 75। तो 75 प्लस 25 ये 100 हो जाते हैं। ये दो घंटे का पेपर होगा और 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स ये है। अब इसमें जो प्राथमिक से उच्च माध्यमिक यानी कि PRT की बात अगर हम करते हैं तो ये देखिए, ये कहता है कि एक पेपर लैंग्वेज का होगा और दूसरा पेपर जो है वो जीके का होगा, जिसमें 120 क्वेश्चंस होंगे, दो घंटे का समय आपको मिलेगा, 120 मार्क्स होगा इसमें। और इसमें मैथ्स है, रीजनिंग है, जीके है, सोशल साइंसेस है, नेशनल मूवमेंट है, ज्योग्राफी है, एनवायरनमेंट है, इनसे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाएंगे।
और ये जनरली जो एससीईआरटी ने प्राइमरी टीचर्स के लिए जो एक पाठ्यक्रम तय किया है, सिलेबस तय किया है, उसी के अनुसार ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बहुत हार्ड नहीं होंगे, लेकिन आपका सिलेक्शन इस बात पर निर्भर होगा कि आपने तैयारी किस तरह से की है। इसी तरह से जो नाइन्थ टेंथ के लिए जो होंगे उनके लिए देखिए, एक होगा विषय और दूसरा सामान्य अध्ययन, मतलब सब्जेक्ट से रिलेटेड और आपका जीके से रिलेटेड। इसमें 120 क्वेश्चंस होंगे, 120 मार्क्स होंगे, दो घंटे का समय भी आपको मिलेगा। और ये भी दो भागों में बटा होगा, एक भाग एक और दूसरा भाग दो। तो भाग एक में एक से अस्सी क्वेश्चन रहेगा और भाग दो में चालीस क्वेश्चन रहेगा। इसमें एक तो ये कहता है कि ये एक विषय पत्र है, इनमें से किसी एक पत्र को आप चुन सकते हैं, यानी कि any one language among the following, Hindi, Bangla, Urdu, Sanskrit, अरबी, फारसी, अंग्रेजी, जो भी ये विषय दिए हुए हैं उसमें से कोई एक चुन लीजिए और उसका उत्तर दीजिए। और दूसरा जो एनसीईआरटी की सिलेबस तय की हुई है, एनसीईआरटी से जो पाठ्यक्रम दिया गया है सिक्स टू लेकर के टेन तक का स्पेशली, उससे से उसी के बेसिस पे आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। और भाग दो जो होगा वो एक जनरल स्टडीज का पेपर होगा, जिसमें कि मैथ्स है और जनरल अवेयरनेस है, जनरल साइंस है, इंडियन नेशनल मूवमेंट है, ज्योग्राफी है, इससे संबंधित सवाल आपको पूछा जाएगा। और तीसरा जो PGT है, PGT के पोस्ट के लिए इन्होंने कहा है कि लिखित परीक्षा जो होगी आपका रिटन एग्जाम 120 मार्क्स का होगा, दो घंटे का होगा, 120 मार्क्स भी होंगे। दो पार्ट होगा इसका, पहले पार्ट में 80 क्वेश्चन, दूसरे पार्ट में 40 क्वेश्चन होगा। और भाग एक अगेन ये बोलता है ये एक विषय पत्र है, यानी कि इसमें जितनी ये जो सब्जेक्ट्स दी हुई हैं उनमें से कोई एक सब्जेक्ट आपको चुनना होगा जिसमें आपने एमए किया है या जिस विषय में आपने PGT के लिए फॉर्म भरा है। और उसके बाद कहता है कि एनसीईआरटी ने जो प्रिस्क्राइब्ड सिलेबस दिया हुआ है, जो पाठ्यक्रम दिया हुआ है, जो कंटेंट दिया हुआ है, जो उसकी बुक्स हैं, उसके बेसिस पर ही आपको क्वेश्चन दिया जाएगा और उसी से आप अपनी तैयारी अच्छी तरह से कर सकते हैं। और भाग टू अगेन एक जनरल स्टडीज का पेपर होगा, जिसमें कि अगेन मैथ्स है, जनरल अवेयरनेस है, general science, national movement, geography, इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाएंगे। इसका सिलेबस भी पूरा नीचे दिया हुआ है, आप इसको आराम से टेलीग्राम बॉक्स में देख सकते हैं। Telegram Group की सदस्यता जरूर ले लीजिए और वहां इन सारी चीजों को आप अच्छी तरह से देख करके, समझ करके और उसके बाद इस फॉर्म को भरिए। All the best.